हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है current affairs by Ravi YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको भारत के governor, governor general तथा वायसराय टॉपिक पढ़ाने वाला हूं। ये History का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से हर एक एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इस वीडियो में मैंने सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, बंगाल का प्रथम governor कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड क्लाइव। तो लॉर्ड क्लाइव बंगाल का प्रथम governor था। कई बच्चे फ्रेंड्स इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि बंगाल का प्रथम governor तो वैरन हेस्टिंग था, लेकिन आपको याद रखना है कि वैरन हेस्टिंग बंगाल का प्रथम governor general था। तो जो बंगाल का प्रथम governor था वो लॉर्ड क्लाइव आएगा आपका सही answer. Next question, regulating act के अंतर्गत बंगाल का प्रथम governor general किसे नियुक्त किया गया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वैरन हेस्टिंग को। तो वैरन हेस्टिंग बंगाल का प्रथम governor general था और ये जो रेगुलेटिंग एक्ट है इसके द्वारा इसे बनाया गया था। ये एक्ट 1773 में हुआ था, तो इसके कारण बंगाल का प्रथम governor general वैरन हेस्टिंग बना था। अगला प्रश्न हमारा, एंग्लो नेपाल युद्ध किस governor general के काल में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड हेस्टिंग के काल में। तो लॉर्ड हेस्टिंग के काल में एंग्लो नेपाल युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, किस governor general पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पिछले किसी एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वैरन हेस्टिंग पर। तो वैरन हेस्टिंग पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। अगला क्वेश्चन हमारा, बंगाल का शेर उपनाम से किस governor general को जाना जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड वेलेजली को। तो लॉर्ड वेलेजली को बंगाल का शेर उपनाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल का अंतिम governor general कौन था? सही आंसर हो जाएगा option D, Lord William Bentinck. तो लॉर्ड विलियम बेंटिक बंगाल का अंतिम governor general था। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक गिफ्ट भी रखा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम आपसे हर वीडियो में टेस्ट पार्ट लेते हैं, तो आज भी ये टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट रहने वाला है। तो जो भी हमारे टेस्ट के दोनों क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल सही देंगे तो उनमें से हम लक्की पाँच विनर्स को रैंडमली सेलेक्ट करेंगे और उनको हमारी तरफ से जो हमारी करंट अफेयर्स की बुक है वो बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी। और ये जो टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट है ये आगे मैं आपसे वीडियो में थोड़ी देर में लेने वाला हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम governor general कौन था? सही आंसर हो जाएगा option C, Lord William Bentinck. तो लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत का प्रथम governor general था, ये आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न हमारा, डाक टिकटों का प्रचलन किस governor general के काल में प्रारंभ हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, इसे स्टार मार्क कर लेना। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड डलहौजी के काल में। तो लॉर्ड डलहौजी के काल में डाक टिकटों का प्रचलन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वायसराय ने अफीम आयोग का गठन किया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड एल्गिन द्वितीय ने। तो लॉर्ड एल्गिन द्वितीय ने अफीम आयोग का गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइमन कमीशन का आगमन किस वायसराय के काल में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड इरविन के काल में। तो लॉर्ड इरविन के काल में साइमन कमीशन का आगमन हुआ था भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय लोक सेवा आयोग का प्रवर्तन किया गया था। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कॉर्नवालिस के शासनकाल में। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में भारतीय लोक सेवा आयोग का प्रवर्तन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड डलहौजी। तो लॉर्ड डलहौजी के समय काल में ही भारत में प्रथम रेलवे लाइन बिछाई गई थी। अगला प्रश्न हमारा, स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में प्रारंभ किया गया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में। तो स्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड मेयो। तो लॉर्ड मेयो की हत्या उनके शासनकाल में ही हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड रिपन को। तो लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जी के गोखले ने। तो जी के गोखले ने कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फूट डालो और राज्य करो की रणनीति किसने अपनाई थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड कर्जन ने। तो लॉर्ड कर्जन ने भारत में फूट डालो और राज्य करो की रणनीति अपनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत किस वायसराय के काल में स्वतंत्र हुआ? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड माउंटबेटन। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन।
फ्रेंड्स, आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हमारी अर्धवार्षिक करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही हमारी फिफ्टी थाउजेंड जीके की बुक भी लॉन्च हो चुकी है और इस बुक को हमने इतना कमाल तरीके से बनाया है कि आपके एग्जाम में ninety to ninety five percent of question इसी बुक से आ रहे हैं। तो आप इन दोनों बुक्स को बाय करें और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा मजबूत बनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसने पारित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड कर्जन ने। तो लॉर्ड कर्जन ने भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम को पारित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिंडारियों का दमन किसके शासनकाल में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड हेस्टिंग के काल में। तो लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में पिंडारियों का दमन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिविल सेवा में प्रवेश की आयु उन्नीस वर्ष से पुनः इक्कीस वर्ष किस वायसराय ने की थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड रिपन ने। तो लॉर्ड रिपन ने सिविल सेवा में प्रवेश की आयु उन्नीस वर्ष से पुनः इक्कीस वर्ष कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत का पहला governor general कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड माउंटबेटन। तो लॉर्ड माउंटबेटन भारत का पहला governor general था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड क्लाइव को उमरा की उपाधि किसने प्रदान की थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आलमगीर ने। तो आलमगीर ने लॉर्ड क्लाइव को उमरा की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लैक होल की घटना का वर्णन बंगाल के किस governor ने किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हॉलवेल ने। तो ब्लैक होल घटना की जो वर्णन है वो बंगाल के governor हॉलवेल ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का governor कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हेनरी वेंसीटॉट। तो हेनरी वेंसीटॉट बंगाल का governor था जब बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंग फेंस की नीति का संबंध किस governor general से है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वैरन हेस्टिंग से। तो वैरन हेस्टिंग से रिंग फेंस नीति का संबंध है। फ्रेंड्स, आप हमारे व्लॉगिंग चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्लॉगिंग चैनल का नाम है रवि दिति व्लॉग्स। आप इस चैनल पर विजिट करें, इसे सब्सक्राइब करें और हमारे इंटरेस्टिंग व्लॉग्स का आनंद लें और आप इस चैनल को भी सपोर्ट करना ना भूलें।
अगला प्रश्न है, वॉरेन हेस्टिंग ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी कि राजस्व बोर्ड का गठन किस वर्ष किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1772 ईस्वी में। तो 1772 ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी कि राजस्व बोर्ड का गठन किया था। अगला प्रश्न हमारा, रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत 1774 ईस्वी में किस स्थान पर सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कलकत्ता में। तो कलकत्ता में 1774 ईस्वी में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, किसने कहा था कि मेरा मूल्यांकन मेरे कार्यों से करना, शब्दों से नहीं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन ने। तो लॉर्ड रिपन ने कहा था कि मेरा मूल्यांकन मेरे कार्यों से करना, शब्दों से नहीं। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया जो कि है टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट। जैसा कि मैंने आपको ऊपर ही बताया था, तो जो भी हमारे टेस्ट के दोनों क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल सही देंगे तो उनमें से हम लकी पाँच विनर्स को रैंडमली सेलेक्ट करेंगे और उनको हमारी तरफ से जो हमारी करंट अफेयर्स की बुक है वो बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो सभी को टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट के लिए ऑल द बेस्ट. टेस्ट का पहला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? ये रहे आपके चार options. Next question, regulating act के अंतर्गत बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल किसे नियुक्त किया गया था? ये रहे आपके चार ऑप्शंस। तो ये था हमारा टेस्ट पार्ट। आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि आपको हमारा ये नया initiative test plus gift part कैसा लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कलकत्ता में स्थापित सुप्रीम कोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एलिजा इम्पे। तो एलिजा इम्पे कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट की प्रथम मुख्य न्यायाधीश थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉरेन हेस्टिंग के सामाजिक सुधार के अंतर्गत सर विलियम जॉन्स द्वारा किस वर्ष कलकत्ता में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत किस वायसराय के काल में हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड रिपन के काल में। तो लॉर्ड रिपन के काल में भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पवित्र ग्रंथ भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने का श्रेय किसे दिया जाता है, जिसे वॉरेन हेस्टिंग ने आशय प्रदान किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चार्ल्स विल्किंस को। तो चार्ल्स विल्किंस ने ही फ्रेंड्स पवित्र जो ग्रंथ है हमारा भगवत गीता उसका अंग्रेजी में अनुवाद किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन को किसने प्रोत्साहित किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड रिपन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार किस वायसराय के काल में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड डफरिन के काल में। तो लॉर्ड डफरिन के काल में ब्रिटिश का प्रमुख विस्तार हुआ था भारतीय राज्य क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किस वायसराय के काल में हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड कर्जन के काल में। तो लॉर्ड कर्जन के काल में ही भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में। तो लॉर्ड कर्जन ने ही कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड मिंटो द्वितीय के शासनकाल में कौन सा एक्ट लाया गया था? सही आंसर हो जाएगा option B, Indian council act 1909। तो जब भारत में इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 लाया गया था तो उस समय लॉर्ड मिंटो द्वितीय थे भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रांतिकारी खुदीराम बोस को फांसी दिए जाने के समय किस वायसराय का शासन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड मिंटो द्वितीय का। तो लॉर्ड मिंटो द्वितीय का शासन था जब क्रांतिकारी खुदीराम बोस को फांसी दी गई थी भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वायसराय के शासनकाल में वर्ष 1911 में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड हार्डिंग के। तो लॉर्ड हार्डिंग के समय काल में ही फ्रेंड्स वर्ष 1911 में दिल्ली दरबार आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार अधिनियम 1919 को लागू किए जाने के समय भारत का वायसराय कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो जब भारत में भारत सरकार अधिनियम 1919 लागू हुआ था तो उस समय भारत का वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में आने वाला एकमात्र यहूदी वायसराय कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड रीडिंग। तो लॉर्ड रीडिंग इकलौता यहूदी वायसराय था भारत में आने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 जून 1945 को आयोजित शिमला सम्मेलन के समय भारत का वायसराय कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड वेवेल। तो लॉर्ड वेवल वायसराय थे भारत के जब शिमला सम्मेलन आयोजित हुआ था 1945 में। अगला प्रश्न, 3 जून उन्नीस को भारत विभाजन के लिए किस योजना की घोषणा की गई? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, माउंटबेटन प्लान की।
अगला प्रश्न हमारा, स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय governor general कौन थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सी राजागोपालाचारी। तो सी राजागोपालाचारी स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय governor general हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का governor general कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वैरेन हेस्टिंग। तो वैरेन हेस्टिंग के शासनकाल में ही एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी कलकत्ता में। फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल रवि दित्ती क्लासेस पर विजिट कर सकते हैं। इसे सब्सक्राइब करें अगर आप इंग्लिश में कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं। अगला प्रश्न, कौन हड़प नीति का कट्टर समर्थक था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड डलहौजी। तो लॉर्ड डलहौजी हड़प नीति को मानता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहायक संधि को किसके काल में क्रियान्वित किया गया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड वेलेजली के काल में। तो लॉर्ड वेलेजली के काल में ही सहायक संधि को क्रियान्वित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कैप्टन स्लीमैन के। तो कैप्टन स्लीमैन के नेतृत्व में ठगों का उन्मूलन हुआ था। Next question, James Andrews Ramsay Bharat के किस governor general का वास्तविक नाम था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लॉर्ड डलहौजी का। तो लॉर्ड डलहौजी का वास्तविक नाम है जेम्स एंथ्रूज रैमजे। अगला प्रश्न, अफगानिस्तान के प्रति एक जोश भरी अग्र यानी कि फॉरवर्ड की नीति का अनुसरण करने वाला governor general कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड लिटन। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड लिटन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके काल में हुई थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड कर्जन के काल में। तो लॉर्ड कर्जन के काल में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किसके काल में क्रियान्वित हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड हार्डिंग के काल में। तो लॉर्ड हार्डिंग के समय कलकत्ता से दिल्ली भारत की राजधानी स्थानांतरित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन सा governor general ओवन मेरेडिथ नाम से कविताएं लिखता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लॉर्ड लिटन। तो लॉर्ड लिटन कविताएं भी लिखते थे और वो अपना नाम ओवन मेरेडिथ लिखते थे।
अगला प्रश्न, किस वायसराय ने बंगाल का विभाजन किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड कर्जन ने। तो लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन किया था। अगला प्रश्न, सर्किट कोर्ट की स्थापना किस governor general के कार्यकाल में की गई? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में ही सर्किट कोर्ट की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गाजीपुर में। तो गाजीपुर में स्थित है लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला पहला राज्य कौन सा था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हैदराबाद। तो ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, जैसे कि Geography, History, Polity या फिर बेसिक साइंस। तो जो भी कमेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में मेजोरिटी ऑफ रहेंगे तो मैं उस पर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पेशवा बाजीराव द्वितीय। तो पेशवा बाजीराव द्वितीय पहला मराठा सरदार था जिसने लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंजीत सिंह के साथ अमृतसर की संधि जो कि 1809 ईस्वी में हुई है, उस समय ब्रिटिश governor general कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड मिंटो प्रथम। तो लॉर्ड मिंटो प्रथम ब्रिटिश governor general थे जब अमृतसर की संधि 1809 में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठगी प्रथा का अंत किस governor general के कार्यकाल में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा option B, Lord William Bentinck के। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में ही ठगी प्रथा का अंत हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत में governor general के पद पर आसीन होने से पूर्व 20 वर्षों तक ब्रिटिश संसद में रहने वाले governor general कौन थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड हार्डिंग। तो लॉर्ड हार्डिंग भारत में governor general बनने से पूर्व 20 वर्षों तक ब्रिटिश संसद में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चार्ल्स मेटकाफ को। तो चार्ल्स मेटकाफ को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता से दिल्ली तक ग्राउंड ट्रंक रोड की मरम्मत किसने करवाई? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड ऑकलैंड ने। तो लॉर्ड ऑकलैंड ने कलकत्ता से दिल्ली तक ग्राउंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई है। अगला प्रश्न है, लॉर्ड डलहौजी ने सैन्य सुधार की दिशा में प्रयास करते हुए सेना का मुख्य कार्यालय कहाँ स्थापित किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शिमला में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा आरंभ की? सही आंसर हो जाएगा option C, Great Indian Peninsula Railway ने। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, अफगानिस्तान के संदर्भ में किस भारतीय वायसराय ने हस्तक्षेप की नीति अपनाई? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जॉन लॉरेंस ने। तो जॉन लॉरेंस ने अफगानिस्तान के खिलाफ हस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड मेयो की हत्या कहाँ हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अंडमान द्वीप में। तो लॉर्ड मेयो की हत्या अंडमान द्वीप में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन किस वायसराय के काल में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड नॉर्थब्रुक के काल में। तो लॉर्ड नॉर्थब्रुक के काल में पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन हुआ था। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और साथ ही कमेंट बॉक्स में आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, जैसे कि Geography, History, Polity या फिर बेसिक साइंस। तो जो भी कमेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में मेजोरिटी ऑफ रहेंगे तो मैं उस पर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। साथ ही काफ़ी सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में हमसे पीडीएफ और ई नोट्स के बारे में पूछते हैं, तो आप हमारी जो साइट है Ravi study I Q G K dot com पर विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारी हर वीडियो के e notes plus P D F free में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वायसराय के समय में प्रिंस ऑफ वेल्स यानी कि किंग एडवर्ड सप्तम भारत की यात्रा पर आए थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय में। तो भारत में जब प्रिंस ऑफ वेल्स आए थे तो उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड नॉर्थब्रुक। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिशु हत्या पर पूर्णतः प्रतिबंध किस governor general के समय में लगाया गया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड वेलेजली के समय में। तो लॉर्ड वेलेजली के समय में शिशु हत्या पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय क्षेत्रों में गोंड जनजाति में प्रचलित मानव बलि प्रथा का दमन किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड हार्डिंग ने। तो लॉर्ड हार्डिंग ने गोंड जनजाति में प्रचलित मानव बलि प्रथा का दमन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंध विलय जो कि 1843 के समय में हुआ था, भारत का governor general उस समय कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड एलनब्रो। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दास प्रथा का अंत अधिनियम 5 के माध्यम से किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड एलनब्रो ने। तो लॉर्ड एलनब्रो ने दास प्रथा का अंत किया था। Next question, James Andrews Borough Ramsay Bharat के किस governor general का वास्तविक नाम था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड डलहौजी का।
फ्रेंड्स, आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूं कि हमारी अर्धवार्षिक करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज एमसीक्यूज फॉर्म में और वन लाइनर फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही हमारी फिफ्टी थाउजेंड जी के की बुक भी लॉन्च हो चुकी है और इस बुक को हमने इतना कमाल तरीके से बनाया कि आपके एग्जाम में ninety to ninety five percent of question इसी बुक से आ रहे हैं। तो आप इन दोनों बुक्स को बाय करें और अपने एग्जाम के प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा बेहतर बनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्ल्स वुड डिस्पैच जो उच्च शिक्षा से संबंधित था, किस governor general के काल में पारित हुआ था अथवा भारत में रेलवे लाइन किस ब्रिटिश governor general के समय बिछाई गई थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड डलहौजी के समय में। अगला प्रश्न हमारा, लॉर्ड डलहौजी के काल में पोस्ट ऑफिस एक्ट कब पारित किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अठारह सौ चौवन ईस्वी में। तो अठारह सौ चौवन ईस्वी में पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, साहित्य जगत में लॉर्ड लिटन किस नाम से प्रसिद्ध था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ओवन मेरेडिथ के नाम से। तो ओवन मेरेडिथ के नाम से प्रसिद्ध थे लॉर्ड लिटन साहित्य जगत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड रिपन को भारत के उदारक की संज्ञा किसने दी थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने लॉर्ड रिपन को भारत के उदारक की संज्ञा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफगानिस्तान के प्रति अग्रगामी यानी कि फॉरवर्ड नीति का अनुसरण करने वाला governor general कौन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड लिटन। ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, लॉर्ड कर्जन द्वारा किसकी अध्यक्षता में एक अकाल आयोग गठित किया गया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में। तो मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में लॉर्ड कर्जन ने एक अकाल आयोग गठित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूसा दिल्ली में स्थित कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना किसके कार्यकाल में की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में। तो लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में ही पूसा दिल्ली में स्थित कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना रखी गई थी। फ्रेंड्स, आप हमारे व्लॉगिंग चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्लॉगिंग चैनल का नाम है रवि दिति व्लॉग्स। इस चैनल पर विजिट करें, इसे सब्सक्राइब करें, जिससे कि आप हमारे इंटरेस्टिंग व्लॉग्स का आनंद ले पाएंगे और इस चैनल को भी सपोर्ट करना ना भूलें। अगला प्रश्न है, लॉर्ड कर्जन वायसराय के काल में विवाद में आए किचनर कौन थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्रिटिश भारतीय सेना के प्रमुख। तो ब्रिटिश भारतीय सेना के प्रमुख थे किचनर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, काकोरी कांड किस वायसराय के काल की घटना है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड रीडिंग के काल की। तो लॉर्ड रीडिंग के काल में ही काकोरी कांड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार कब हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड डफरिन के समय में। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में किसने पढ़कर सुनाया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड कैनिंग ने। तो लॉर्ड कैनिंग ने महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था। Next question, public works department यानी कि पीडब्ल्यूडी को 1845 से 1855 ईस्वी के दौरान स्वरूप देने वाले गवर्नर कौन थे? सही आंसर हो जाएगा option B, Lord Dalhousie. Friends, अगर आप इस वीडियो को इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल रवि दित्ती क्लासेस पर विजिट कर सकते हैं, इसे सब्सक्राइब करें अगर आप इंग्लिश में कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः किसने स्थापित किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अठारह सौ अट्ठावन की सामग्री घोषणा ने। Next question, sir John Shore ने देशी रियासतों के प्रति किस प्रकार की नीति अपनाई? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अहस्तक्षेप की नीति। तो अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी सर जॉन शोर ने देशी रियासतों के प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि व्यवस्था के अंतर्गत रैयतवाड़ी व्यवस्था को हेस्टिंग के समय में किसने बंबई में लागू किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एल्फिंस्टन ने। तो एल्फिंस्टन ने रैयतवाड़ी व्यवस्था को बंबई में लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक सुधारों के अंतर्गत लॉर्ड कैनिंग ने किस ब्रिटिश अर्थशास्त्री को भारत बुलाया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अर्थशास्त्री विल्सन को। तो अर्थशास्त्री विल्सन को लॉर्ड कैनिंग ने आर्थिक सुधारों के लिए भारत में बुलाया था। Next question, vernacular press act 1878 किस वायसराय के काल में लाया गया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड लिटन के काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी, ये किस वायसराय का कथन है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड एल्गिन द्वितीय का। तो ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड मिंटो द्वितीय के काल में कौन सी लीग का गठन हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मुस्लिम लीग का। तो जब मुस्लिम लीग का गठन हुआ उस समय लॉर्ड मिंटो द्वितीय भारत में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के आयोजन के समय भारत में किस वायसराय का शासन था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड वेलिंगटन का। तो जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन हुआ उस समय भारत के वायसराय लॉर्ड वेलिंगटन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार अधिनियम 1935 का ढांचा तैयार करने में किस वायसराय ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड लिनलिथगो ने। तो लॉर्ड लिनलिथगो ने भारत सरकार अधिनियम 1935 का ढांचा तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हमारा आखिरी क्वेश्चन है, लॉर्ड लिनलिथगो किस आंदोलन के समय भारतीय वायसराय थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत छोड़ो आंदोलन के समय। तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय लॉर्ड लिनलिथगो भारतीय वायसराय थे, ये आपको याद रखना है। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हमारी अर्धवार्षिक करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और साथ ही हमारी फिफ्टी थाउजेंड जीके की बुक भी लॉन्च हो चुकी है और इस बुक को हमने इतना कमाल तरीके से बनाया कि आपके एग्जाम में 90 टू 95% ऑफ क्वेश्चंस इसी बुक से आ रहे हैं। तो आप इन दोनों बुक्स को बाय करें और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा बेहतर बनाएं। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपको भारत के governor, governor general और वायसराय काफ़ी डिटेल में टॉपिक पढ़ा दिया। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.